ओम शांति। तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे की संपूर्ण पवित्रता की अव्यक्त वाणी को कंटिन्यू करते हैं। बाबा कहते हैं, सदा ही साथ निभाने वाले साथी है ना सभी बाबा के। तो ये नशा खुशी है ना, जितना नशा होगा कि स्वयं बाप मेरा साथी है, उतनी खुशी रहेगी। खुश रहते हैं ना सभी, बढ़ती रहते हैं या कम ज्यादा होती रहती है खुशी? कोई बात आती है तो कम होती है, थोड़ा तो कम होती है। हाँ, पूछ रहे बाबा, फिर सोचते हैं क्या करे, वैसे तो ठीक है, लेकिन बात ही ऐसी हो गई ना। कितनी भी बड़ी बात हो, लेकिन आप तो मास्टर रचता हो, बात तो रचना है। तो रचता बड़ा होता है या रचना बड़ी होती है? कभी कोई बात में घबराने वाले तो नहीं हो? वहां जाकर कोई बात आ जाए तो घबराएंगे नहीं ना? देखना, वहां जाएंगे तो माया आएगी, घर जाएंगे तो फिर ऐसे तो नहीं कहेंगे कि मैंने तो समझा नहीं था, ऐसे भी हो सकता है। नए नए रूप में आएगी, पुराने रूप में नहीं आएगी। फिर भी बहादुर हो, निश्चय है कि अनेक बार बने हैं, अब भी है और आगे भी बनते रहेंगे। निश्चय की विजय है ही। मास्टर सर्वशक्तिमान की स्मृति में रहने वाले कभी घबरा नहीं सकते। सभी एवर रेडी हो गए हो या थोड़ा थोड़ा अभी तैयार होना है? कल विनाश आ जाए तो तैयार हो कि सोचेंगे कि अभी ये करना था? एवर रेडी हो? संपूर्ण हो गए हो? संपूर्ण बनना है सभी को? कहें हाँ जी बाबा। तो एवर रेडी कैसे हुए? बनना है तो देरी है ना। ऐसे नहीं सोचना कि उस समय हो जाएंगे। इसके लिए बहुत समय का अभ्यास चाहिए। अगर उस समय कोशिश करेंगे तो मुश्किल है, हो नहीं सकेंगे, टिक नहीं सकेंगे। इसीलिए अभी से एवर रेडी के संस्कार इमर्ज करो। माताओं को विशेष खुशी है ना कि क्या से क्या बन गए। दुनिया वालों ने जितना गिराया बाप ने उतना ही चढ़ा दिया। माताओं को कभी दुख की लहर आती है? अच्छा, पांडवों को कभी दुख की लहर आती है? बिजनेस में, नौकरी में नुकसान हो जाए तो, दिवाला निकल जाए तो इतने पक्के हो? क्योंकि निश्चय है अगर बाप के सच्चे बच्चे बने तो बाप दाल रोटी खिलाते रहेंगे। ज्यादा नहीं देगा लेकिन दाल रोटी देगा। चाहिए भी क्या? दाल रोटी ही चाहिए ना। रोटी नहीं तो चावल ही मिल जाएगा। इतना पक्का निश्चय है ना। बस ऐसे ही निश्चय में अटल, अखंड, अटल उड़ते रहो। ग्रुप नंबर चार से।
श्रेष्ठ कर्म का आधार है श्रेष्ठ स्मृति। अपने को सदा संगम योगी श्रेष्ठ ब्राह्मण आत्मा अनुभव करते हो। श्रेष्ठ ब्राह्मण अर्थात जिन्हों का हर संकल्प हर सेकंड श्रेष्ठ हो। ऐसे श्रेष्ठ बने हो कि कभी साधारण कभी श्रेष्ठ? कभी साधारण और श्रेष्ठ दोनों चलते हैं या सिर्फ श्रेष्ठ चलते हैं? क्या होता है? थोड़ा थोड़ा चलता है। तो सदैव मैं ऊंचे से ऊंची श्रेष्ठ ब्राह्मण आत्मा हूं, ये स्मृति इमर्ज रखो। जहां कोई श्रेष्ठ कार्य होगा तो ब्राह्मणों को बुलाते हैं। तो ये आप लोगों के यादगार है ना, क्योंकि आप श्रेष्ठ ब्राह्मणों ने सदा श्रेष्ठ कार्य किया है, तभी अब तक भी यादगार में ब्राह्मण श्रेष्ठ कार्य के निमित्त है। अगर कोई ब्राह्मण ऐसा कोई काम कर लेता है तो उसको कहते हैं ये ब्राह्मण नहीं है। तो ब्राह्मण अर्थात श्रेष्ठ कार्य करने वाले, श्रेष्ठ सोचने वाले, श्रेष्ठ बोलने वाले, ऐसे है ना सभी श्रेष्ठ है। हाँ जी बाबा। जैसा कुल होता है वैसे कुल के प्रमाण कर्तव्य होता है। अगर कोई श्रेष्ठ कुल वाला ऐसा वैसा काम करे तो उसको शर्मवाते हैं कि ये क्या करते हो। तो अपने आप से पूछो कि मैं ब्राह्मण ऊंचे से ऊंची आत्मा हूँ, श्रेष्ठ आत्मा हूँ, तो कोई भी ऐसा कार्य कर कैसे सकते हैं? क्योंकि श्रेष्ठ कर्म का आधार है श्रेष्ठ स्मृति। सदैव ऐसे ही श्रेष्ठ स्मृति में रहे हम। अच्छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझकर बोलो। निमित्त भाव, निर्माण भाव, निर्मल वाणी। ओम शांति।